CAA को लागू करके भ्रष्टाचार को छुपाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि CAA देश के अंदर लागू हो चुका है, उसकी नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है और अब उस पर काम भी होना शुरू हो जाएगा। CAA को लेकर पूरे देश के अंदर संदेह है, शंकाएं है और असम असमंजस की स्थिति है। ऐसे में सबसे पहले बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी mayawati जी ने इस पर अपनी टिप्पणी दी थी, अपनी प्रतिक्रिया दी थी। बहन mayawati जी ने कहा था कि ठीक चुनाव से पहले इस प्रकार का फैसला लेना यह सही नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि सबसे पहले नागरिकों के अंदर जो जो संदेह है, जो शंका है, उन तमाम शंकाओं को दूर करना सरकार की पहले जिम्मेदारी थी। यह पहले अगर सरकार शंकाओं को दूर करती और उसके बाद लागू करती तो बेहतर होता। इतना ही नहीं, बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद, इन्होंने भी इसे चुनावी जुमला बताया है। उन्होंने बताया है कि CAA को लागू करना यह चुनावी चाल है और साथ ही उन्होंने ये कहा है कि इसे धार्मिक ध्रुवीकरण, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करके भारतीय जनता पार्टी जो है उसका फ़ायदा उठाना चाहती है। तो इसी वजह से उन्होंने ये कहा है कि तमाम दलित शोषित समाज ने इस प्रकार के एजेंडे से दूर रहना चाहिए। बता दें कि अचानक से CAA का लागू होना या फिर CAA की नोटिफिकेशन जारी होना, इस बात को लेकर अब देश के अंदर सहमति और असहमति की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। कई जगहों पर कम्युनल वायलेंस भी देखने को मिले हैं। खासकर पूर्वोत्तर राज्यों में, भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में कम्युनल वायलेंस के मामले जो है वो सामने आ रहे हैं। देश के अंदर आज की तारीख तारीख में सभी आ, आ, सभी जो लोग हैं वो कंफ्यूज है कि आखिर ये CAA किस आ, किस लो, किन लोगों के लिए है या फिर किस लोगों को अपने होने का सबूत, अपने नागरिक होने का सबूत देना पड़ेगा। तो इस प्रकार के कई ऐसे प्रश्न हैं जो कि भारतीय नागरिकों को पड़ रहे हैं। लेकिन सवाल ये भी है कि अचानक से CAA लागू कैसे हो जाता है, क्यों लागू हो जाता है, क्या कारण है कि CAA अचानक से नोटिफिकेशन जारी हो जाती है और उसे पारित भी कर दिया जाता है और लागू कर दिया जाता है। चूँकि देश के अंदर आप आप देखिए तो लगभग चार साल पहले CAA और एनआरसी को इस बिल को लाया गया था और उसके बाद इस पर चार साल तक कोई बात नहीं होती है। अचानक से चुनाव से पहले आनन फानन में इसे क्यों लागू करना पड़ता है या फिर क्यों लागू किया जाता है। बता दें कि हाल ही में इस CAA के एक दिवस पहले ही एक नोटिफिकेशन और जारी होती है, वो होती है सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट के chief justice of India D Y Chandrachud जो है उन्होंने उन्होंने आदेश दिया और एसबीआई से ये वो रिपोर्ट मांगी जिस रिपोर्ट के माध्यम से ये पता चलेगा कि आखिर किस पार्टी को किसने कितना चंदा दिया है। यह चंदा जो है वो गुप्त चंदा है, गुप्त दान है, जिसका जिसे इलेक्टोरल बॉन्ड बॉन्ड कहा जाता है और इस इलेक्टोरल बॉन्ड का कोई हिसाब किताब नहीं है और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने इसे असंवैधानिक भी बताया था। आज की तारीख में उस बात को लेकर अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसले सुना दिए हैं और सुप्रीम कोर्ट ने ना सिर्फ फैसला सुनाया बल्कि अपनी रिपोर्ट भी मांगी है। एसबीआई से कहा है कि सारा का सारा लेखा जोखा दिया जाए। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी को सबसे अधिक चंदा मिला है, छः लगभग छः हज़ार पाँच सौ करोड़ से अधिक का जो चंदा है वो भारतीय जनता पार्टी को मिलता है, वहीं कांग्रेस को 1100 करोड़ तक का चंदा मिलता है। तो ऐसे में यह चंदा कहाँ से आया, क्यों आया, कैसे आया, ये कहाँ का काला धन है या फिर ये देने वाले कौन है, कौन पूंजी पूंजीपति है, कौन धन्ना सेठ है, आखिर इन पार्टियों को कौन फाइनेंस कर रहा है, ये तमाम चीज़ों को लेकर अब सुप्रीम कोर्ट जो है यह कार्रवाई करने के लिए तैयार है। रिपोर्ट मंगवाई गई है और एसबीआई को फटकार लगाई गई है और कहा है कि जल्द से जल्द इसकी इसका सारा का सारा हिसाब किताब जो है वो सुप्रीम कोर्ट को दिया जाए। वहीं आपको बताएं, बहुजन समाज पार्टी को इस इलेक्टोरल बॉन्ड से बिल्कुल भी एक रुपये का नया चंदा नहीं आया। बहुजन समाज पार्टी को किसी भी धन्ना सेठों ने, ना ही किसी ही पूंजीपति ने एक रुपया चंदा दिया है। सबसे इस इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से अगर सबसे कोई ईमानदार पार्टी है तो सिर्फ बहुजन समाज पार्टी है। वहीं कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ अन्य छोटे मोटे दल भी इस बात से, इस इलेक्टोरल चंदा से, इस काले धन काले दान से कोई भी अछूते नहीं रहे हैं। सबको थोड़ा ना थोड़ा जो है हिस्सा मिला है। वहीं आपको ये बताएं कि अब इस इलेक्टोरल बॉन्ड से भारतीय जनता पार्टी की पोल पट्टी खुल सकती है। ये पता चल सकता है कि आखिर इन्हें कौन सी पार्टियां या फिर कौन से संगठन, कौन से संस्थान ऐसे हैं जो इन्हें इतना चंदा दे रहे हैं और जो अब तक जिसका लेखा जोखा सार्वजनिक नहीं हो रहा था। इस बात को लेकर भारतीय जनता पार्टी काफ़ी डरी हुई है। भारतीय जनता पार्टी के तमाम कार्यकर्ता और नेतागण, तमाम लोग जो है इस बात से खौफ खा रहे हैं कि आखिर भारतीय जनता पार्टी का सा, सारा का सारा कच्चा चिट्ठा जो है वो सुप्रीम कोर्ट को देना पड़ेगा और बताना पड़ेगा कि आखिर भारतीय जनता पार्टी को फाइनेंस कौन करता है। और यही एक यही कारण है कि CAA अचानक से लागू हो जाता है। सारे के सारे लोग आज तक इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर बातचीत कर रहे थे, इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर सवाल खड़े कर रहे थे। वहीं जैसे ही CAA लागू हो जाता है उसके बाद कम्युनल वायलेंस शुरू हो जाता है। इतना ही नहीं, सिर्फ कम्युनल वायलेंस नहीं बल्कि सांप्रदायिक ध्रुवीकरण भी एक तरफ शुरू होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं इस बात को लेकर सहमति, असहमति, चर्चाएं और विवाद भी देश के अंदर देखने को मिल रहा है, सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है। इस पर बातचीत भी छिड़ चुकी है। वहीं इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर जो बातचीत अब तक चल रही थी, उस इलेक्टोरल बॉन्ड की तमाम बातचीत को या फिर उस मुद्दे को भटकाते हुए भारतीय जनता पार्टी ने एक अच्छी रणनीति चलते हुए इसे CAA के तरफ मोड़ दिया है। वहीं आपको बताएं, दूसरी तरफ मनोहर लाल खट्टर ने भी अपने सीएम पद से, हरियाणा के सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। तो एक और ये खबर जो है भारतीय जनता पार्टी ने लोगों को चर्चा करने के लिए दे दी है। एक एक खबर, एक जो मुद्दा है वो CAA का मुद्दा है, ताकि लोग जो है व्यस्त रहें और इलेक्टोरल बॉन्ड के मामले को लेकर भारतीय जनता पार्टी पर जो सवाल उठ रहे थे उन सब उन सवालों को कहीं ना कहीं रोक लग जाए, उन सवालों पर पूर्ण विराम लग जाए।
वहीं मनोहर लाल खट्टर के खट्टर के इस्तीफे से भी हरियाणा की राजनीति की तरफ पूरे देश का जो ध्यान है वो बांटने की एक बड़ी कोशिश हो रही है। और इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर जो बातें उठ रही थी और जो सवाल भारतीय जनता पार्टी पर उठ रहे थे, लोग सवाल पूछ रहे थे कि आखिर भारतीय जनता पार्टी के के चुनावी खर्च जो इतना 200 और 200 करोड़ का जो रहता है वो आखिर वो पैसा आता कहाँ से है, वो पैसा देता कौन है, आखिर कौन फाइनेंस करता है भारतीय जनता पार्टी को। तो इस प्रकार के कई सवाल और अनेकों अनेकों सवाल जो है वो लोगों के मन में उठ रहे थे। अब वह सवाल जो है वो डाइवर्ट होके हरियाणा की राजनीति की तरफ चले जाते हैं, वहीं CAA की तरफ चले जाते हैं। और पूर्वोत्तर राज्यों में जिस प्रकार से कम्युनल वायलेंस हो रहा है और लगातार लोग विरोध कर रहे हैं, इसके तरफ चला जाता है। और वहीं यह जो मुद्दा है, जो काले धन का या फिर काले दान का जो मुद्दा है, वो अब धरा का धरा रह जाएगा। हालांकि जब सुप्रीम कोर्ट इस बात इस बात की पैरवी करेगा, इस बात पर जब फैसला आ चुका है, तो इस बात की पर जब कार्रवाई होगी तो सारे के सारे पत्ते खुल जाएंगे और भारतीय जनता पार्टी का जो सारा लेखा जोखा है, भारतीय जनता पार्टी के कौन आका है, वो तमाम जो नाम है वो सबके सामने जाहिर हो जाएंगे। कौन पूंजीपति, कौन धन्ना सेठ है जो लगातार भारतीय जनता पार्टी को हर इलेक्शंस में पैसा खर्चा करने के लिए, पानी की तरह पैसा खर्चा करने के लिए कौन पैसा लगाता है और किसके अनुसार इस देश के अंदर लगातार पॉलिसीज बनती हुई नजर आ रही थी, वो सारी चीज़ें जो है वो अब साफ हो जाएगी। क्या आपका मानना है, क्या आपका सोचना है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। बने रहे national chaupal पर, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।